क्या आप बनना चाहते एक स्मार्ट इंवेस्टर तो सब्सक्राइब करें इस चैनल को और बेल आइकन को दुमाना ना भूलें ताकि आपको बेस्ट और एक्स्क्लूसिव स्टॉक मार्केट और निच्छल पंगियों पर वीडियो मिलें सबसे पर नमस्कार दोस्तो स्वागता आप सबका एक बार फिर से फानेशल अड़ा यूट्यूब चानल में दोस्तो आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है ये वीडियो खास इसलिए है क्योंकि आज मैं आपके लिए लेके आचुका हूँ एक बहुत ही बहतरीन कोर्स फानेशल मार्केट के उपर बेसिक्स ओफानेशल मार्केट जो की कोर्स बिल्कुल फ्री है अगर मैं उस कोर्स की बात करूँ तो वो कोर्स एक्चुल कोर्स करता है 4700 के आसपास इंक्लूडिंग GST बट मैं यहां पर आपके लिए वो ही कोर्स लेके आचुका हूँ बिल्कुल फ्री तो यह वीडियो शुरू से लेके लाज तक जरूर देखना और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो रेड बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथ म दिये गए बेल आइकन को चिरूर दबाए ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिल पाए और ज्यादा से ज्यादा हमारे साथ जुड़ने के लिए आप हमारा वट्सैप ग्रूप फानेशल अर्ड़ा का वट्सैप ग्रूप और टेलिग्राम चैनल दोनों ही अविलेबल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप उसमें भी वो जॉइन होईए और हमें इंस्टाग्राम में भी फॉलो करना ना भूलें सो गाइस आज की वीडियो शुरू करते हैं तो हम बात कर रहे हैं बेसिक्स और फानेशल मार्केट के बारे में कि ये कोर्स है क्या सो गाइस ये जो कोर्स है ये प्रोवाइट कर रहे हैं इलर्न मार्केट एक बहुत ही बहतरीन ऑनलाइन प्लाटफॉम है जहां पर आप लब आप कहीं पर भी हो जाए वर्ल्ड में किसी भी कोने में हो किसी भी कंट्री में हो आप स्टॉक मार्किट के बारे में अगर आप लर्न करना चालते हो तो आप ईलर्न मार्किट के यह किसकी यह Credent Info Edge Company है जिसके चार इस टेंग चार वेंचर चल रहे हैं सबसे पहला आ जाता है Elon Market Elon Market में आप online study कर सकते हैं stock market के बारे में second आपने सुना होगा जो stock market के investor और traders हैं वो stock edge app यूज करते हैं जो की बहुत ही बहुत ही बैतरीन आप है stock analysis करने के लिए तो वह एक mobile app है जिसका यूज करते हैं वह भी एप Credent Info Edge की है जो Elon Market है मतलब सेम ग्रूप की है Credent Money एक एप है जिसके त्रूँ आप mutual fund में इंवेस्ट कर सकते हो और Credent Academy Calcutta based Credent Academy है जो इस stock market, financial market की study कराते है offline और online के लिए उन्होंने platform रखा है यहाँ पर e-learn market यह जो course है basics of financial market जिसकी cost 4000 plus GST जो की beginners के लिए specially यह course बना गया है और खास बात इस course की यह है यह जो course है यह available है दो languages में first English अगर आपको English समझ आते हैं आप English में study करिए अगर आपको Hindi में समझना है तो यह course Hindi में भी अवेलेबल है तो यहाँ पर सब्सक्राइबर्स के लिए यह बहुत अच्छी बात है अगर आपको Hindi में study करना है stock market के बारे में Hindi में बहुत ही सरल भार्षा में सीखना है तो आप Hindi वाला language चूस करिए और जो English में करना चाहता है वो English में करिए दोनों ही course जिसकी course 4000 रुपीज है यहाँ पर आपको सिर्फ मेरे subscriber जो इस financial अटा के subscribers है उन्हीं को यहाँ पर free दिये जा रहा है यह course अब यह course कैसे free है यह आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा और कैसे आपने यह course free अन्रोल करना है तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि basics of financial market में आप सीखोगे क्या क्या अब जो इसके author है author है credit academy जो की Calcutta based academy है जो offline session कराती है वो ही यहाँ पर author है इस basics of financial market के वो ही यहाँ पर एक course सिखा रही है तो सबसे पहले हम बात करते है course की highlight की बारे में तो यह course के अंदर 38 वीडियो से टोटल और टू आर्स से भी ज्यादा का content है 30 प्लस supplementary study material भी प्रोवाइड है और chapter wise और final length test भी इसमें होगा introduction की अगर हम बात करें basics of financial market पढ़ने का महतब क्या है मतलब एक क्या need है हमे basics of financial market learn करनेगा तो इससे हमें main हमारा objective क्या हमें financial market के बारे में knowledge मिल जाएगी mutual fund के बारे में knowledge मिल जाएगी आजकल आपने सुना IPO इस time जो की 2019 में जितने भी IPO है जादा से जादा 70-80% IPO ने बहुत ही अच्छी growth करी है तो IPO में कैसे invest करना है हम वो सारी चीज़े इसमें सीखेंगे तो यह जो main course है basics of financial market इसमें हम एक सारी चीज़े एक overall एक financial market में क्या-क्या instruments होते हैं क्या चीज़े होते हैं वो हम सारी इसमें सीखेंगे अम बात करते हैं कौन-कौन से topics cover होंगे तो सबसे बहुत है basics of financial market में इसमें topic cover हो जाते है जैसे time value of money introduction of basics of financial market second आ जाते है primary and secondary market दो टाइप की market होते है primary और secondary इसके बारे में हम study करेंगे उसके बाद हम currency and fixed income fixed income होते है debt instrument इनके बारे में हम study करेंगे mutual funds के बारे में हम study करेंगे इसमें concept and role of a mutual fund mutual fund के कौन-कौन से products होते हैं और हम corporate actions के बारे में study इस course के त्रू कर सकते हैं कैसे dividend क्या होता है, bonus क्या होता है, right issue, buyback क्या होता है, stock split क्या होता है, अब काफी लोग परशान हो जाते हैं, कि थोड़े दिन पहले उन्होंने देखा था stock का price 1000 है, और थोड़े दिन बात देखते हैं, तो stock का price एकदम गिर जाता है, तो उसको कभी को stock split भी होता है, तो stock split क्य होता है, ये भी इसमें हम study करेंगे, और भी अगर हम बात करें, काफी चीजें हम इस course में जान पाएंगे, तो चलिए, अब मैं आपको ज्यादा time नहीं waste करता है, अब मैं आपको सीधा बताता हूँ, इस course को enroll को इसे करना है, तो सबसे पहले मैं आपको Hindi अला course enroll करके दिखा करना है, अब ये कह रहा है continue with Google या continue with Facebook, अब मैंने इसको continue with Google कर दिया है, तो यहाँ पर आपको अपनी email ID के साथ sign in करना है, तो यहाँ पर मैं अपनी email ID के साथ sign in कर रहा हूँ इसे, और यहाँ पर जो ये course है, ये हमारा login हो चुका है, तो आप हमने करना है start learning में, अब start learning में हम जैसी करेंगे, तो यहाँ पर ये आप देख रहे होगे, ये course मैंने पहली से जो है, वो करा हुआ है, so guys, मैं आपको इसको दूसरी email ID से करके दिखाता हूँ, क्योंकि मैंने जो जस्कीदत गुर्जालवली ID है, उससे पहली से ही इसको मैंने enroll करा हुआ है, तो मैं आपको दूसरी email ID से enroll करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पर मैं दूसरी email ID का use करके आपको दिखाते हैं, कैसे इसको enroll करना है, so guys, यहाँ पर मैं कर रहा हूँ, enroll now, और यहाँ पर मैं को अपनी profile अपडेट करनी है, तो सबसे बहले यहाँ पर आप जैसी profile अपडेट करोगे, आपको पहले country डालनी है, ठीक है जी, इंडिया, और उसके बार state डालनी है, डेली, और फिर आपको अपनी state में, जहाँ पर आप रहते हैं, उसका pin code डालना है, अब जैसे ही आपने update profile कर दिया, तो आप पीछे देख रहे होगे कि स्कोर्स की value जो आ रहे है, वो आ रहे है, 4720 जैसी आप ये देखो, अभी आपके पीछे जो value आ रहे होगी, वो आ रहे है, 4720 रूपीस, मतलब ये जो course है, ये आपको मिल रहा है, 4720 रूपीस आप दोगे, तो ये पूरा course आपके लिए मिलेगा, अब जैसे आपने ये coupon code अपलाई करा, fin add 100, तो आप पीछे देख रहे ह होगे, कि आपको ये course जो है, 0 रूपीस में मिल रहा है, मतलब बिलकुल free हो गया, ये course आपके लिए, तो अब आपने करना है, यहाँ पर start learning, और start learning में जैसी आप करोगे, तो ये course open हो रहा है, तो आप मैं आपको दाता हूँ, अब ये course आपने शुरू कैसे करना है, तो यह यहाँ पर purchase हमारी complete हो चुकी है, और यहाँ पर 3 seconds लेगा, यह redirect हो जाता है, जो course 4700 का है, including GST, वो course हमें यहाँ पर free में मिल गया है, तो यहाँ पर हमें यह opportunity बिलकुल नहीं छोड़नी है, हमें यह course पूरा study करना है, क्योंकि यह, कहलो यह option बार बार नहीं आते, आज आपक मिल रहा है, especially जो subscriber है, financial agenda के, उनको यह course free में मिल रहा है, कोई भी यह coupon code डालेगा, तो उसको यह course free में मिलेगा, आप देखिए, अब आपने करना क्या है, यहाँ पर 3 dots आपको नजर आ रही होगी, जैसे आप learn now में करोगे, आप 3 dots को click करना है, कुछ भी आपने study करना है, basics of financial market, primary and secondary market, currency and fixed income, यहाँ पर आप study कर सकते हैं, अब मैं आपको एक study करके दिखाता हूँ, मतलब एक मैंने mutual fund को ला, mutual fund में मैं, जैसे concept and role of a mutual fund study करना है, तो यहाँ पर जैसे आप open करोगे, तो यहाँ पर अब यह video start होगी है, अब यह जैसे मैं आपको दिखाऊँ, आप यहाँ पर earphones का use करना, earphones से आपको better मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर आपने यह course देख लिया, अब so guys, यह दियाच की video, जिसमें मैंने आपको पूरा पताया कि कैसे आप basics of financial market पूरा learn कर सकते हो, तो guys, इसी तरह जैसी आपने study करा mutual funds के बारे में, इसी तरह आप primary and secondary market के बारे में learn कर सकते हो, जैसी आप primary market open करोगे, तो यहाँ पर primary market के ओपर जितनी भी videos है, जैसे IPO, IPO terms, इनके ओपर सारी videos open हो जाएगी, तो आप IPO के बारे में भी learn कर सकते हो, यहाँ से, तो basically यही कहने की बात है कि इस course से, आप एक हर एक, हर एक चीज, basics of financial market के बारे में learn कर लोगे, so guys, इस course को जरूर apply करें, इस course को जरूर इस course को आप enroll करें, यह course की fees बिल्कुल free है आपके लिए, सिर्फ especially financial address subscribers के लिए, तो मेरा यह मानना है कि आप सारे, आप सारे जितने भी subscriber हो, जितने भी viewers ह जितने भी इस channel को follow करते हैं, तो मेरी बात जरूर माने और इस course को जरूर apply करें, जरूर enroll करें, और basics of financial market की पूरी study लें, और फिर इस market में आप जब investment करोगे, तो आप जरूर profit earn करोगे, so guys, आज की वीडियो के लिए इतना ही, और हमारे सारे जुडने के लिए आपको पता ह जोइन होना है, और telegram जोइन होना है, तो वो उसके जो link है, वो description में provided है, और instagram में हमें follow करना, जरूर बिलकूल ना भूले, so guys, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, next video,